नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Settlement TV. अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा होगा, उसको प्रेस कर लीजिएगा। उसके बगल में एक बेल आइकन भी होता है, उसको भी प्रेस कीजिएगा, जिससे कि मैं कोई भी वीडियो डालूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक बहुत ही कॉमन पूछे जाने वाले सवाल के बारे में, जो कि मुझसे बहुत सारे लोग पूछते हैं, बार बार कमेंट करते हैं और ये पूछते हैं क्या पुलिस कंप्लेंट रजिस्टर कराने के बाद में लोन एप्लीकेशन, जो कि FRAUD loan एप्लीकेशन हैं, वो हैरेसमेंट बंद कर देती हैं या नहीं करती हैं। बहुत सारे लोग मुझसे पूछते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने भारत में फर्जी लोन एप्लीकेशन से लोन ले रखा है और दिन प्रतिदिन वो लोग किसी ना किसी हैरेसमेंट का शिकार हो रहे हैं, किसी ना किसी प्रकार से उनको हैरेस किया जा रहा है, बार बार उनसे रिपेमेंट की डिमांड की जा रही है, बार बार उनके फ़ोटोज़ वगैरह मॉफ करके उनकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में भेजे जा रहे हैं। तो अगर आप इन फर्जी लोन एप्लीकेशन की शिकायत पुलिस में रजिस्टर करा दें तो क्या ये जो हैरेसमेंट करते हैं ये समाप्त हो सकता है? आप सभी लोगों के मन में सवाल होगा, तो इस सवाल का जवाब मैं आप लोगों के लिए दूंगा आज की इस वीडियो में। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि फर्जी लोन एप्लीकेशंस कौन सी होती हैं। तो दोस्तों, जो फर्जी लोन एप्लीकेशंस होती हैं, जो सेवन डेज़ का लोन प्रोवाइड कराती हैं, ज़्यादातर जो एप्लीकेशन है वो सेवन डेज़ का ही लोन प्रोवाइड कराती हैं। और जो फर्जी लोन एप्लीकेशन होती है उनकी कोई एनबीएफसी, कोई भी बैंक नहीं होती है। वो अपने अबाउट दिस ऐप के सेक्शन में रैंडमली किसी एनबीएफसी का नाम पिक करते हैं और अबाउट दिस ऐप का जो उनका सेक्शन होता है प्ले स्टोर में, वहाँ पर किसी भी एनबीएफसी का नाम लिख देते हैं और ख़ुद को एनबीएफसी या आरबीआई अप्रूव्ड दिखाते हैं। ठीक है, तो अगर आप इनके रिकवरी एजेंट से loan agreement letter, sanction letter वगैरह मांगोगे तो या तो वो फर्जी लोन एग्रीमेंट लेटर या सैंक्शन लेटर प्रोवाइड कराएंगे या फिर वो प्रोवाइड नहीं कराएंगे और आपको हैरेसमेंट करना स्टार्ट कर देंगे। और सिक्स जब डे होता है, छठा डे होता है, रिपेमेंट पीरियड एक दिन बाद आपको करना होता है, छठे दिन से ही आपको ये फोर्स करना स्टार्ट कर देते हैं कि आप अपना लोन चुकाओ। और लोन जब आप चुका देते हैं तो ये फिर से आपके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर कर देते हैं, वो भी आपके बिना मर्जी के, और फिर आपसे रिपेमेंट की डिमांड करते हैं। हालांकि बहुत सारी फर्जी लोन एप्लीकेशंस ऐसा नहीं करती हैं और बहुत सारी फर्जी लोन एप्लीकेशंस ऐसा करती भी हैं। ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है कि हर एक एप्लीकेशन ऐसा ही करे, सबके अलग अलग पैटर्न होते हैं आपको लूटने के। खैर, तो अभी एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात कि जो फर्जी लोन एप्लीकेशन होती हैं, इनका लोन आपकी सिबिल रिपोर्ट में, क्रेडिट रिपोर्ट में भी शो नहीं होता है। जैसे कि आप सिबिल स्कोर चेक करते हैं, क्रेडिट स्कोर चेक करते हैं, तो दोनों ही रिपोर्ट में आपको इनके लोन शो नहीं होंगे। ठीक है, अब इनसे प्रॉब्लम क्या होती है, अगर आप इनसे लोन लेते हैं तो आपको हैरेसमेंट तो होता ही होता है, एक नुकसान आपको और होता है, वो होता है आपके जो आधार कार्ड पैन कार्ड होते हैं उनका मिसयूज भी कर सकते हैं ऐसे, क्योंकि बहुत सारे मैंने ऐसे केसेस देखे हैं जिस पर लोगों के नाम पर जीएसटी नंबर ले लिया गया। इसके अलावा आधार कार्ड पैन कार्ड का यूज़ करके इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन कर लिए गए, आधार कार्ड पैन कार्ड का यूज़ करके online crypto currency exchange account open कर लिए गए। तो बहुत प्रकार से ये आपके डेटा का मिसयूज करते हैं और आपको बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं। मैंने बहुत सारे लोगों के, बहुत सारी मैं आपको न्यूज़ भी ऐसी, अगर आप बोलेंगे तो मैं आपको वीडियो बनाकर पूरी न्यूज़ भी कवर कर दूंगा कि कितनी न्यूज़ इनकी आ चुकी हैं जिसमें इन्होंने लोगों के डेटा का मिसयूज किया है। अब आते हैं मेन पॉइंट पर, तो क्या आप पुलिस कंप्लेंट अगर इनकी रजिस्टर करा दें तो क्या सब कुछ खत्म हो जाएगा, हैरेसमेंट करना बंद कर देंगे? The answer is no. क्यों? क्योंकि ये जो लोन एप्लीकेशंस हैं, ये इनके जो रिकवरी एजेंट्स हैं, ये सब जो इनके आका हैं ये बाहर से ऑपरेट हो रहे हैं। पहले इनके जो कॉल सेंटर्स थे वो इंडिया में ज़्यादा थे, विदेशों में कम थे, लेकिन आजकल इंडिया में इनके कॉल सेंटर्स कम है, विदेशों से कॉल्स ज़्यादा रिसीव हो रही हैं जिन्होंने इनसे लोन लिया है। आपने देखा होगा आपके पास जो व्हाट्सएप मैसेज भी आते होंगे, अगर आपने किसी फर्जी लोन एप्लीकेशन से लोन लिया है तो व्हाट्सएप मैसेज भी जो आते होंगे वो भी आते होंगे पाकिस्तान के नंबर से, नेपाल के नंबर से, चा-, चाइना के नंबर से, इंडोनेशियन नंबर से, या जो बोलते हैं ना फेक नंबर्स वगैरह, या जो बोलते हैं डमी नंबर्स वगैरह, तो उनसे मैसेजेज वगैरह ये भेजते हैं और लोगों को काफ़ी हैरेसमेंट करते हैं। अब यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आती है, जब आप POLICE COMPLAINT रजिस्टर कराने जाते हैं, POLICE COMPLAINT तो रजिस्टर कर लेती है, पहले तो हो सकता है बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम भी होती है POLICE COMPLAINT रजिस्टर कराने में, लेकिन अगर POLICE COMPLAINT लिख भी लेती है तो क्या पुलिस का जो कार्य क्षेत्र है वो इंडिया से बाहर का तो है नहीं। तो मैक्सिमम केसेस में पुलिस क्या करती है, जो, जो भी बोरोवर्स होते हैं उनको बस इतना ही बोलती है कि आप अपना मोबाइल फ़ोन स्विच ऑफ कर लो और जो है मतलब हमने POLICE COMPLAINT तो रजिस्टर कर ली है और आप अपने मोबाइल फ़ोन को स्विच ऑफ कर लो, कुछ दिनों में ये आपको हैरेस करना बंद कर देंगे। मैंने देखा है बहुत सारे हमारे सब्सक्राइबर्स ने हमें ऐसा ही बताया कि पुलिस के द्वारा उनको यही बोला गया है, यही सजेशन दिया गया है। मैं भी कुछ हद तक यही बोलता हूँ कि आप अपने मोबाइल फ़ोन को स्विच ऑफ कर लो कुछ दिनों के लिए, या आपके मॉब फोटो वगैरह 10-15 दिन, 20 दिन, 5 दिन, 6 दिन भेजेंगे इधर उधर, माथा मारेंगे, जब इनको कुछ नहीं मिलेगा तो ये क्या करेंगे, बाद में हैरेसमेंट करना बंद कर देंगे। ठीक है, तो तत्काल जब आप POLICE COMPLAINT रजिस्टर कराते हैं तो ऐसा नहीं है कि आपका हैरेसमेंट होना बंद हो जाएगा। आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में अगर आप मेल हैं तो फीमेल्स के नंबर वगैरह वो ज़्यादा देखते हैं और उनके पास आपके मॉब फोटो बना के सेंड करते हैं। जैसे कि आपकी कोई सिस्टर हो गई, अगर आप एक मेल हैं और आपकी कोई सिस्टर हैं, आपकी कोई फीमेल फ्रेंड्स हैं, उनके नंबर निकालेंगे वो कॉन्टैक्ट लिस्ट में, उनके पास भेजेंगे, और हाँ रिलेटिव्स के पास भी भेजते हैं। ठीक है, तो ये आपकी कॉन्टैक्ट लिस्ट में जिस नाम से ऐसे नंबर सेव होता है आपका, एक मौसा जी के नाम से, मौसी जी के नाम से, तो इनको पता है कि ये इनके रिलेटिव है, मौसा जी मौसी जी लिखा है, तो ये वहाँ पर भेजेंगे आपके जो भी मॉब फोटो वगैरह हैं और आपको काफ़ी ज़्यादा हैरेसमेंट का शिकार होना पड़ेगा। तो ये काम ये करते हैं। अब पुलिस जब तत्काल तो भाई इनको अरेस्ट नहीं कर सकती क्योंकि आउट ऑफ इंडिया से क्या पता ऑपरेट कर रहे हो, या पुलिस को भी सर्च करने में एक समय लगता है, और मैक्सिमम केसेस में मैंने देखा है ज़्यादातर यही होता है कि कार्रवाई कंप्लीट नहीं हो पाती है। क्यों? क्योंकि ये आउट ऑफ इंडिया से ऑपरेट कर रहे होते हैं लोन एप्लीकेशंस के लिए, या जो इनके रिकवरी एजेंट्स हैं वो आउट ऑफ इंडिया से जो है मतलब कॉल्स वगैरह कर रहे होते हैं। तो एकदम से आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलता है जब आप POLICE COMPLAINT रजिस्टर कराते हैं, और हैरेसमेंट कॉल्स आना भी तत्काल बंद नहीं होती हैं। कुछ हद तक मैं भी यही मानता हूँ कि आप इनकी POLICE COMPLAINT रजिस्टर करा दीजिए और अपने मोबाइल फ़ोन को स्विच ऑफ कर लीजिए। एक तो तरीका ये है। दूसरा तरीका एक और है, POLICE COMPLAINT तो आपको सभी तरीकों में रजिस्टर ही करानी है, चाहे आप ऑनलाइन साइबर क्राइम पोर्टल में कंप्लेंट रजिस्टर करा सकते हैं, चाहे तो आप जो है नियरेस्ट पुलिस स्टेशन में जाकर भी कंप्लेंट रजिस्टर करा सकते हैं। दोनों ही दशा में कंप्लेंट जो है पुलिस के पास ही पहुंचेगी। ऑनलाइन कराएंगे वो भी आपके नियरेस्ट थाने तक ही पहुंचा दी जाती है। ठीक है, अगर आपके आसपास कोई साइबर क्राइम पुलिस स्टेशन है, सुविधा मौजूद है, तो वहाँ पर चले जाइए, वहाँ पर कंप्लेंट रजिस्टर करा दीजिए। ठीक है, वो आपको नियरेस्ट जब आप पुलिस स्टेशन जाएंगे तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा। तो सबसे पहले तो आपको कंप्लेंट रजिस्टर करानी है, और हाँ, कंप्लेंट रजिस्टर कराने के बाद ये, ये मत सोचिएगा कि इनका हैरेसमेंट बंद हो जाएगा। ये हैरेसमेंट आपको आगे भी कर सकते हैं। कभी-कभी एक महीने बाद फिर से इनको एक दौरा पड़ता है और फिर ये दोबारा से हैरेस करना स्टार्ट कर देते हैं। फिर कभी-कभी इनको साल भर बाद भी दौरा पड़ता है। तो इनका जो सीन है हैरेसमेंट करने का, इसका कोई एक प्रॉपर टाइम नहीं है कि आपको एक दिन हैरेस करेंगे, दो दिन हैरेस करेंगे, तीन दिन हैरेस करेंगे। ये कब, आ, बहुत दिनों तक आपको हैरेस कर सकते हैं। ठीक है, और बार-बार आपको हैरेस कर सकते हैं। तो इससे बढ़िया ये है, इनके जिस नंबर से भी कॉल आए उस नंबर को उठा के कर दो ब्लॉक।
और इन फर्जी लोन एप्लीकेशंस का रिपेमेंट भी मत करो, क्योंकि रिपेमेंट करते करते आपके घर, मकान, दुकान, प्लाट सब बिक जाएगा। बढ़िया सोल्यूशन ये है, अगर आपकी रिपेमेंट डेट नियरेस्ट आने वाली है तो यहाँ से अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट रिमूव करने की कोशिश करो, वो एक ट्रिक है, उसकी वीडियो मैं आपको आई बटन पर लिंक दे रहा हूँ, वहाँ पर देख लीजिएगा, और डिस्क्रिप्शन में भी मैं आपको लिंक दे रहा हूँ, उससे देख लीजिए how to delete contact list from loan apps. अभी मैंने चार पाँच दिन पहले वीडियो बनाई है, चैनल पर मिल जाएगी आपको वीडियोज़ की लिस्ट में। तो अगर आपकी रिपेमेंट डेट आने वाली है तो आप उस वीडियो का यूज़ करके अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट रिमूव करने की कोशिश कीजिए। और हाँ, POLICE COMPLAINT आपको हमेशा रजिस्टर करानी ही करानी है, और POLICE COMPLAINT में एक बात जरूर लिखानी है कि मुझे डर है कि मेरे आधार कार्ड, पैन कार्ड का मिसयूज हो सकता है। और एक बहुत ही ज़रूरी बात जो कि मैं आपको पूरी कन्वर्सेशन में नहीं बता पाया, वो ये है कि आपको अपने व्हाट्सएप स्टेटस लगाना है और उस पर लिखना है कि मेरा मोबाइल फ़ोन हैक कर लिया गया है किसी फ्रॉड एप्लीकेशन द्वारा, जो कि मुझे हैरेस कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, ब्लैकमेल कर रहे हैं। इसकी कंप्लेंट मैंने पुलिस स्टेशन में रजिस्टर करा दी, और हो सके तो कंप्लेंट की कॉपी भी अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर आप लगा दीजिए। और इससे भी ज़्यादा और अच्छी बात है, अगर आप प्रॉपरली सबको वन बाई वन अगर भेज सकते हैं ऐसा मैसेज, तो सबको बता दीजिए पहले से ही, सबको जब पता चल जाएगा कि आपका फ़ोन हैक हो चुका है तो फिर वो आपको हैरेस भी नहीं कर पाएंगे ज़्यादा, क्योंकि सभी को पता होगा ऑलरेडी। फिर वो चाहे आपकी फ़ोटो किसी प्रकार की बना के भी भेजेंगे तो जो भी पर्सन होंगे उनको पता होगा कि भाई अगले बंदे ने POLICE COMPLAINT रजिस्टर करा रखी है, इसके साथ में वाकई में एक फ्रॉड हुआ है, ठीक है। तो इससे आप काफ़ी हद तक डिप्रेशन से बाहर आ सकते हैं, मेंटली मजबूत हो सकते हैं और मेंटली खुद को प्रिपेयर करना सीखो। ऐसी छोटी मोटी प्रॉब्लम्स लाइफ में आती रहती हैं, इसके लिए अपने जीवन को दांव पे लगाना जरूरी नहीं है। और हाँ, रिपेमेंट करने की कोई आवश्यकता नहीं है ऐसी फर्जी लोन एप्लीकेशंस को, ना अपने घर, मकान, दुकान बेचने की ज़रूरत है, ना अपना जेवर, ना अपनी जमा पूंजी जो आपने अपने बुरे वक्त के लिए संभाल के रखी हुई है, जो अपनी सेविंग्स हैं, उसको भी ख़त्म करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पूरी तरह से समझ में आ गई होगी। तो इसी प्रकार की वीडियोस अगर आप देखना चाहते हैं, इस पर कोई भी जानकारी लेना चाहते हैं, या आप मुझसे कॉल पर बात करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको एक काम करना होगा, चैनल पर ज्वाइन बटन को क्लिक करके कोई भी आप मेंबरशिप पर परचेज कर लीजिए। मैं आपसे तीनों ही मेंबरशिप पर्क में बात कर लूँगा कॉल पर। तो ज्वाइन बटन पर क्लिक करके मेंबरशिप लेके आप मुझसे बात कर सकते हैं। और हाँ, ज़्यादातर रिप्लाई मैं इंस्टाग्राम पर भी कर देता हूँ, अगर आप डीएम के माध्यम से मुझसे कोई सवाल पूछते हैं तो, ठीक है। तो फटाफट से वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब। मिलते हैं फिर किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में, फिर किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।